खाजूवाला रिपोर्टर सुरेंदर कुमार डेलू डीजल पेटरुल के बढ़ते भावों ने खिसानों की तोड़ी कमर डीजल थे रहे है घानेवें जोकी स्कूर पर पड़ता दिखाई दे रहा है हर बार किसमत से लड़कर अपने परिवार का पेट भरने वाले के साथ साथ संसार का पेट भरने वालों को ही शायद किसान कहते हैं कभी मौसम की मार तो कभी टिड़ी के प्रभाव से खराब हुई फसलों से परेशान डीजल के भावों ने तरहां से किसानों की कमर तोर कर रग दी है ऐसे में अब किसानों को महंगे दामों में डीजल खरीद कर क्रिशी कार्य करना पर रहा है खाजुवाला के किसान देविलाल साहरन ने कहा कि लगातार बढ़ रहे डीजल के भावों से किसान परेशान हो गया है किसान के द्वारा अब खेती करना मुश्किल हो रहा है इसलिए सरकार को डीजल पेट्रोल के भावो पर नियंतरन करना चाहिए वहीं खाजुवाला विधायक गोविंद्रा मेगवाल ने भी केंदर सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि कोरोना महामारी के चलते केंदर सरकार के द्वारा लगातार आज 19 दिनों से डीजल वा पेट्रोल के भाव बढ़ाये जा रहे हैं लगातार पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं इसलिए किसानों को खेती करना मुश्किल हो चुका है अब 19 दिनों में लगबग 10 रुपे डीजल बढ़ चुका है लगबग 14 रुपे डीजल पहुंच चुका है और इसके साथ पेट्रोल भी लगातार बढ़ रहा है तो इसके साथ में इतना महेंगा डीजल से खेती कर पाना किसान के लिए बहुत ही मुश्किल काम है और ये नर्मा भी अब है तो हम खेत में लेकर जाते हैं मंडी में तो 35 रुपे बीगता है हमारा और इसका समत्र मुल्य लगबग 6,000 के लगबग है और मोदी सरकार कह रहे हैं 2022 में हम किसान के आई डबल कर देंगे दुगोनी कर देंगे तो इस तरह यदि डीजल के दाम ब तो बड़ी-बड़ी बातें करते हैं 10 दिनों से 10 रुपे परती लिटर डीजल और पैट्रोल के बाव बढ़ गये हैं इससे मेंगाई बढ़ी है इससे गरीब आद्मी के हाला और जड़ा खराब हो रही है उसके अलावा इनसे मेंगाई कंट्रोल नहीं हो रही है भरष्ट लोगों को जो बोर्ट का ठगने की साजी चरच रही है हम इसकी निंदा करते हैं और